अस्सलाम वालेकुम, कैसे हो आप सब? अल्हम्दुलिल्लाह मैं एकदम ठीक हूँ। उम्मीद करती हूँ कि आप सब भी एकदम ठीक होंगे। सबसे पहली बात तो नज्जो की मैं ये करना चाहूँगी कि सुबह सुबह उठ के जा नमाज़ दिखाना, फिर ये दिखाना कि हम लोग दरूद शरीफ पढ़ रहे हैं, बीच के ऊपर पढ़ रहे हैं, हम लोग ख़त्म करवा रहे हैं, ये सारा कुछ दिखाना। और दूसरी तरफ अगर आप थोड़ा सी पीछे जाओगे, इसके वीडियो देखोगे, बोल रही थी कि मैंने मेरे बाप के ऊपर कंप्लेंट करवा दी है और मेरा बाप ऐसा है वैसा है, इससे पूछो कि ये जायदाद कहाँ से आई, पैसे कहाँ से आए, और इसको अब हम अम्मी से कभी मिलने नहीं देंगे, अम्मी अब इसके पास में कभी नहीं जाएंगी, और इसने मेरी बेटी का घर ख़राब करने की कोशिश किया, इसने मुझे शर्मिंदा करवाया, ये बाप के नाम पे कलंक है, ये सब कुछ बोलना, फिर जा नमाज दिखाना बिल्कुल भी सूट नहीं करता। ठीक है, जो तूने तेरी औकात दिखाई है ना नज्जो चुड़ैल, उसके बाद में ना ये अल्लाह जा नमाज दरूद शरीफ की भींजे ये सब मत दिखाया कर। तू ये सब कर ले और माँ बाप का दिल दुखा ले, अल्लाह पाक है ना तुझे कभी भी माफ़ नहीं करेगा, चाहे तू कितने भी सजदे कर ले, कितनी भी बींच पढ़ ले, कितने भी दरूद शरीफ पढ़ ले, जो माँ बाप का दिल दुखाता है ना उसको अल्लाह पाक बिल्कुल भी माफ़ नहीं करता है। और इंशाअल्लाह तेरी आखिरत और दुनिया दोनों ख़राब होएंगी इंशाअल्लाह। बाकी तूने जो ये बोली है ना कि आ, मैंने आयशा की वीडियो देखी, मैंने खूब रोई, मैंने कॉल की, फिर उन्होंने बताया कि हाँ तबीयत ख़राब थी लेकिन हम लोग टाइम पे हॉस्पिटल लेके गए। फिर तूने फ़ौरन सोची कि अब मैं भी क्रेडिट ले लूँ, तूने फ़ौरन ये बोल दी कि हाँ यहाँ पे भी पहले अब्बू के साथ में ऐसा हो चुका है, हम हॉस्पिटल लेके गए। तू और रोई रोई तू, ये हालत पे लाने वाली ही तू है। तेरे बाप को पिटारा के सपोर्टरों का, पिटारा का जितना दुख नहीं लगा होगा ना, उससे दस गुना ज़्यादा दुख तेरे को तेरे बाप का, तेरे को नहीं बल्कि तेरा तेरे बाप को दुख लगा है। समझ आई? जब से तूने तेरे बाप को गंदा किए, झूठे इल्ज़ाम लगाई है, तूने तेरे बाप को गुनाहगार बताई है, तब से ही तेरे बाप की तबीयत बिगड़ी है। और ये पिटारा के और बिल्लों के साथ में तू पूरी तरह से मिली हुई है। ठीक है, तो ये सारे डायलॉग तो तू बोली मत कि तू रोई, तुझे फिक्र हुई तो तूने कॉल की, लानत है तेरे जैसी औलाद के ऊपर। और ये बात आयशा को बहुत अच्छे से पता है कि तेरे अब्बू को किस चीज़ का दुख हुआ है, किस लिए वो इतने बीमार हुए हैं। जिस तरह से आयशा ने अपने भाइयों को कॉल की और तुझे नहीं की ना, ये, तो ये बात तो यहीं पे साबित होती है कि तेरी वजह से तेरा बाप आज इस हालत में पहुंचा है और तू आके यहाँ पे सिंपैथी लेने की कोशिश कर रही है। बेशरम घटिया औरत। तेरे को तो मैं बोलती हूँ ना, अल्लाह ऐसा इबरत का निशान बनाए ना कि तेरी है ना सात पुश्ते याद रखे। इतनी तू कोई घटिया किस्म की औरत है और अब तू आ गई है अब्बू के लिए बात करने। कल इसने जो वीडियो में बोली है कि मैं अब्बू से माफ़ी मांगती हूँ, अच्छा, और आज आके इसने क्या बकवास की अपनी वीडियो में।
क्या टाइटल थंबनेल लगाई कि फारूक ने मुझे मना कर दिया है, अब्बू से मिलोगी तो घर से निकल जाना। फारूक की इतनी हिम्मत है कि वो तुझे घर से निकाल देगा। जो औरत अपने बाप के साथ में इतना गंदा सुलूक कर सकती है, उसके हस्बैंड की इतनी औकात कि वो तेरे साथ में जुल्म करे, वो तुझे किसी चीज़ से रोके और तू रुक जाए। हाँ, इतने आठ नौ बच्चे पैदा करने के बावजूद तेरे इतने सारे अफेयर रह चुके हैं, आज तक के फारूक ने तुझे नहीं छोड़ा। क्यों? क्योंकि उसकी इतनी औकात नहीं है। तो तू इतना लंबा टाइटल थंबनेल लगा के क्या जताना चाहती है? हाँ, क्योंकि तेरा बाप तुझे मुंह नहीं लगा रहा तो तूने टाइटल थंबनेल लगा दी कि फारूक रोक रहा है। वाह भाई वाह, बड़ी दोगली घटिया औरत है तू। बाकी ये जो बोली है झाड़ू वाली चुड़ैल तूने कि अब्बू की तो टिकट हो गई है, अब्बू सऊदी जा रहे हैं, अल्लाह पाक उनको वहाँ पे अच्छा रखे, सेहत वाली लंबी ज़िंदगी दे। अच्छा, तू तो कह रही थी कि सऊदी में तेरा बाप मर जाएगा, सलमा तो उसको जान से मार देंगी, अब वहाँ पे उसको सेहत वाली ज़िंदगी मिलने वाली है। और जो तू इतना जता रही है कि तेरा बाप यहाँ से जा रहा है तो तुम लोग ही तो भेज रहे हो, तूने तो बड़ा अच्छा गेम खेली तेरे बाप को यहाँ से भगाने के लिए, और अब आके तू यहाँ पे दूसरों को कोस रही है। ये नहीं बोल रही है कि मेरी गलती है, मैंने मेरे बाप को इस मकाम पे लेकर आई हूँ, इस हालत में लेकर आई हूँ, बल्कि बाप पे ही इल्ज़ाम लगा रही है कि उसने इस तरह की हरकतें किया क्योंकि किसी ने उसके कान भरा, और जो कान भरने वाला है उसको भी अल्लाह ने औलाद दिया है, उनको भी पता चलेगा। जब तुझे इतना यकीन है कि अल्लाह ने उनको औलाद दिया है, उनको अल्लाह सज़ा देगा तो क्या तुझे नहीं देगा? हाँ, तेरी भी तो औलादे है ना, तूने तो हंडी से खंडी पूरी क्रिकेट टीम पैदा करके रखी है। तो सोच जो तूने की है तू किस शक्ल में भरेंगी, किस तरह से भरेंगी तू। और अभी भी तुझे शर्म नहीं आ रही है, तू आके बोल रही है तेरे बाप के किसी ने कान भरा, मतलब तेरा बाप गलत कर रहा है। तुझे शर्म नहीं आ रही थी बाप के ऊपर बैठ के रिएक्शन देने? इतनी कोई तू घटिया औरत है ना, दिल होता है तेरा ना मुंह तोड़ देना चाहिए। तेरे ऐसी औरत को तो ना ना ज़मीन में और ना आसमान नसीब हो, इस तरह के तेरे हालात हो, और तू आके यहाँ पे अपने बाप की ही गलती बता रही, लख दी लानत है तेरे ऊपर। एक तो इतना अच्छा जो गेम खेली पिटारा और उसकी बिल्लो जो बिल्लो है उसके साथ मिलके इतना अच्छा गेम खेली, बाप को यहाँ से भगाने का गेम, और उसके बाद में आके जो बोल रही है कि वहाँ पे अब्बू अच्छे रहेंगे, सेहत वाली ज़िंदगी मिले उनको। क्यों भाई, सलमा तो बहुत बुरी थी, अब वहीं पे भेज रही हो, क्या हुआ? खिदमत करने बुलाई थी ना। हाँ, हो गए पेपर वगैरह साइन करवा लिए, हो गई प्रॉपर्टी तुम लोगों को जिस जिसको चाहिए था सबने अपने अपने नाम पे करवा लिए, हो गया अब्बू का काम निकल गया, अब अब्बू को वहाँ पे भेज रहे हो। लानत नहीं है तुम लोगों के ऊपर? इतने कोई तुम लोग घटिया लोग हो। तू तो बड़ी बातें कर रही थी ना, अब्बू की सेवा करूंगी, बुजुर्ग का होना बहुत ज़रूरी है, मेरे अब्बू अब हमेशा हमारे पास रहेंगे। क्या हो गया? हाँ, क्या हो गया? नहीं संभाल पाई बाप को, उल्टा गंदा कर दी, इतना गंदा कि तेरा बाप मरने की हालत में आ गया।
ये थी तेरी बड़ी बड़ी बातें। सूद समेत वापस मिलेगा इंशाअल्लाह। हम लोग गैर होके हमें इतना बुरा लग रहा है, जिसके ऊपर बीती है उसको कितना बुरा लगता होगा। हमारे दिल से तेरे लिए इतनी बदुआएं निकल रही है जिसकी कोई हद नहीं है। तो जिसके ऊपर बीती है उसके दिल से कितनी बदुआ निकली होंगी, और वो भी बाप होके उसने बदुआ दिया होगा, तो सोच तेरी क्या हालत होगी। इंशाअल्लाह तेरू जो तेरी हालत होगी ना, वाईटी पूरी देखेंगी इंशाअल्लाह देखेंगी। बाकी इसने खुद की पोल खुद ही खोल दी, ये सारा कुछ बोल के कि जब मेरी शादी हुई थी तो मेरे मामू ने, मेरे ख़ानदान वालों ने ये बोला था कि ये तो चार दिन भी नहीं रहेंगी, ये तो तलाक लेके वापस सऊदी भाग जाएंगी। क्यों तेरे ऐसे कौन से ढंग थे, ऐसी कौन सी तू गिरी हुई घटिया औरत थी जो लोगों को इतनी उम्मीद थी कि तू नहीं रहेंगी। जो सोबर सुंदर और संस्कारी औरतें लड़कियां होती है तो उनके लिए लोग एक उम्मीद बनाते हैं ना कि ये जैसे अपने माँ बाप के घर में इज्जत लेके चली है तो ससुराल में भी इज्जत लेके चलेंगी और ससुराल वालों की भी इज्जत को बना के चलेंगी और निभा के चलेंगी। जो लड़कियां इस तरह की आवारा बदचलन होती है, जिनको दस दस अफेयर करने की आदत रहती है ना, तो उनके लिए ये बोला जाता है कि ये तो नहीं निभेंगी, ये तो चार दिन में आ जाएंगी। तो उसी तरह से तेरे लिए बोला जाता था। वाह, खुद की पोल खुद ही खोल रही है, बहुत बढ़िया। बाकी तूने जो ये फालतू के डायलॉग मारी है ना, मैंने बहुत कुछ सही हूँ, मैंने यहाँ पे बहुत कुछ बर्दाश्त किया है, तब जाके मेरी इतनी लंबी ज़िंदगी निकली है। मतलब तू बताना चाहती है कि पिटारा ने, उसकी माँ ने तुझे बड़ी तकलीफ़ दिए थे, तू बहुत कुछ सह रही थी, तब जाके तूने ये शादी निभाई है। तू कर क्या रही है? हाँ, किसको नंगा कर रही है? पिटारा को, उसकी माँ बिल्लो को, और खुद को भी। लानत तेरे ऊपर। अच्छा नज्जो, अगर तू इतनी ही अच्छी थी, तेरी माँ ने तुझे सिखाई थी कि एक ही आदमी से रिश्ता रखना, एक ही घर में जाके पूरी ज़िंदगी वहाँ पे निकाल देना, तो फिर ये दस दस आदमियों से अफेयर करना, अपने यारों से अपने ही हस्बैंड को पिटवाना, उसको रूम में बंद करवा के दूसरे रूम में जाके अय्याशी करना, उनसे अपने घर का राशन भरवाना और पैसे रोकड़े में लेना, उनके साथ में खेतों में मुंह काला करने जाना, बाइकों पे घूमना, शॉपिंग करना, ये सारा फिर तूने क्यों की? अगर तेरी माँ ने बोली थी एक ही घर में जाके पूरी ज़िंदगी निकालनी है, तो तेरी माँ ने ये नहीं बोली कि एक हस्बैंड के साथ में वफादारी से ज़िंदगी निकालनी है, कि बस ये बोल दी थी कि वो घर में जाना है, हस्बैंड को पीटना काटना तोड़ना है, रूम में बंद कर देना है और अय्याशियाँ करते रहना है। किसको बेवकूफ़ बना रही है यहाँ पे तू? हाँ, अपने आप को बड़ी शरीफ ज़्यादा दिखा रही है। एक ना एक दिन तेरी भी सारी पोल पट्टियाँ खुलेंगी, टेंशन मत ले कि तू भी पिटारा से कोई कम नहीं है, तू भी उसके जैसी गंदी और अय्याश औरत है और सबको पता चलेगा। देखा ना आप लोगों ने किसी का छुपा वाईटी पे, पिटारा का देख लो, डीडी का देख लो, छमिया का देख लो, जितने भी इनके ख़ानदान के कंजर हैं उन सब की सारी सच्चाई जब वाईटी पे आई है तो ये कौन से खेत की मूली है, इसकी भी ज़रूर आएंगी। हालांकि इसकी डेढ़ साल पहले आई थी, दूध दही वाले इसके घर में बैठे रहते थे, चौबीस घंटा बैठे रहते थे और इसके हस्बैंड को मार के निकाल देते थे घर में से, इसका राशन भर के देते थे। और इस, इन लोगों की तो आदत है दिन में भाई भाई, रात को चार पाई। जब पकड़े गई तो इसने बोल दी मेरा तो भाई है।
तो पहले भी इसकी खुल चुकी है बहुत सारी पोल, लेकिन इंशाअल्लाह आगे भी खुलेंगी। ये कितनी घटिया औरत है ना, आप लोगों को पता चलेगा। इसके ये सारे डायलॉगों के ऊपर आप लोग खुद चप्पल से इसके मुंह पे मारोगे। इतनी घटिया औरत है ना, इसने ये बात भी की है कि पहले मेरे अब्बू हमें पैसा देते थे, हमारी बहुत हेल्प करते थे, चीज़ें भेजते थे वहाँ से, और मतलब बहुत कुछ करते थे। पूरी ज़िंदगी इसके अब्बू ने इसको पैसे भेज भेज के इसकी मदद कर करके इसकी ज़िंदगी निकाले है। और बोल रही है कि अब पता नहीं उनको क्या हो गया है। तो ये तो तुझे सोचना चाहिए, दूर थे पैसे भेज रहे थे तब तक के तेरे अब्बू बहुत अच्छे थे, अब नज़दीक आ गए हैं पैसे नहीं दे रहे हैं तो तेरे अब्बू बुरे हो गए, अब पता नहीं उनको क्या हो गया। मुझे लगता है ये वीडियो है ना तूने तेरी ही पोल खोलने के लिए बनाई है। शर्म तुझे बिल्कुल नहीं आ रही है ये सब बातें करते हुए। तू तो कुछ टाइम पहले बोली कि तेरे बाप ने तो तुम्हारे लिए कुछ किया ही नहीं है, अब तू बता रही है कि तेरे बाप ने बहुत कुछ किया है। पहले भी तूने बताई थी कि तेरे बाप ने बहुत कुछ किया है, पूरी ज़िंदगी तेरी जितनी भी अय्याशियाँ हुई है तेरे बाप ने करवाया है। फिर बीच में तुझे गुस्सा आया अपने बाप पे तो तूने सारे पे पानी फेर दी, ये बता दी कि मेरा बाप तो है ही बहुत गंदा आदमी, और अब तू फिर से बता रही है कि तेरे बाप ने बड़ी मदद किया है। और जो तू बार बार बोल रही है ना पता नहीं अब्बू को क्या हो गया, अब्बू को क्या हो गया, अबे घटिया औरत अपने गिरेबान में तो झांक कि तेरे को क्या हो गया है। पैसे नहीं मिल रहे हैं, प्रॉपर्टी पे के प्रॉपर्टी के कागज़ के ऊपर साइन वगैरह हो गई तो तू चेंज हो गई, तेरा बाप नहीं चेंज हुआ है, तू चेंज हुई है घटिया औरत। अच्छा, आप लोगों को याद होगा कुछ दिन पहले इसने वीडियो बनाई थी जिसके अंदर इसने बताई थी कि मैंने आ, मेरे अब्बू ने खुद ही ये रिश्ता के लिए हम लोगों को कराची बुलाए थे, फिर मेरे अब्बू ने ये रिश्ता करवाए फातिमा और waqar का, और फिर बाद में अचानक से पता नहीं मेरे अब्बू को क्या हो गया कि वो रिश्ता तोड़वाने के पीछे लग गए। तो इसने खुद नहीं, मैं बोल रही हूँ ना कि ये खुद ही है ना बहुत सारी सच्चाइयाँ अपने ही मुंह से बक दे रही है और पिटारा की और बिल्लों की पोल पट्टियाँ खोल रही है। आप लोग खुद सोचो, एक बंदे ने जब वो आया हुआ था तो पिटारा के चक्कर में पड़ के पिटारा ने उसके कान भर के रिश्ता करवा दी। पिटारा का भी गेम देखो और झाड़ू वाली चुड़ैल का भी गेम देखो कि पिटारा ने अपने तीसरे अब्बू को पता नहीं कैसे बहला के फुसला के रिश्ता करवा दी और फिर बाद में उसने अपनी बेटी को समझाया बताया कि ये रिश्ता करो अच्छा है। बाद में अगर वो आदमी मना कर रहा है तो ऐसे ही तो नहीं कर रहा होगा, कोई ना कोई तो रीज़न होगी। आप लोगों को पता ही होगा कि पिटारा का और waqar का कौन सा रिलेशन है। तो आप लोगों को नहीं लगता कि ये बात सच्ची है कि पिटारा को और waqar को इसके अब्बू ने देख लिया है, उनका क्या रिश्ता है वो उनको पता चल गया है, इसके लिए वो अपनी बेटी की ज़िंदगी बचाना चाहते थे, इसलिए उन्होंने मना किए। और जब पिटारा को दिखा है ना, जब उसको पता चल गया कि मेरी और waqar की जो भी सच्चाई है, जो गंद है, ये जो चाचू है तीसरे अब्बू इसके, उनको पता चल गई है, तब उसने ये गेम खेली कि अब किसी भी तरह से जल्दी से जल्दी अर्जेंट में शादी करवानी है। याद है आप लोगों को इसने क्या बोली थी कि रिश्ता टूटने की कगार पे है, हमारे ख़ानदान में ये हो रहा है वो हो रहा है फैमिली में, तो मैंने सोची कि इनका रिश्ता ना टूटे, दिल से दिल जुड़े हुए, तो शादी जल्दी से जल्दी हो जानी चाहिए। वो फैसला उसने क्यों की थी? क्योंकि waqar का और इसका गंदा रिश्ता अंकल को पता चल गया था, जिसके बाद में वो शादी रुकवाना चाहता था। और पिटारा ने प्लानिंग की कि जल्दी से जल्दी वो एक ये शादी करवाएंगी और दूसरा उसके ही औलादों के हाथों उसको जलील करके सऊदी भगाएंगी। समझ आई आप लोगों को सारी कहानी? मीन्स के झाड़ू वाली चुड़ैल वो तेरी बेटी को बचाना चाहता था, लेकिन तू तूने अपने पैरों पे खुद कुल्हाड़ी मारी है। और इंशाअल्लाह तेरी बेटी एक ना एक दिन रो के वाईटी पे ज़रूर आएंगी कि मेरे हस्बैंड के साथ में मेरी फुप्पो के गलत नाजायज़ ताल्लुकात थे, है, और इंशाअल्लाह उसके साथ हमेशा रहेंगे और तेरी बेटी का घर ख़राब होगा। देखो तेरे ये बाप की है ना बद्दुआ लगेंगी, देख लेना। अगर सोचो कि ऐसी कोई बात ना होती तो पिटारा अर्जेंट में शादी क्यों करवाती? अचानक से ही अंकल क्यों मना करते शादी के लिए? अचानक से ही उसके पीछे इस तरह से कुत्ते की तरह क्यों पड़ते कि उसको सऊदी जाना पड़ता? ये सारी बातें देखो और वो उसके मना करने का रीज़न सोचो आप लोग कि ये रीज़न था तभी तो बंदा मना किया ना, वरना तो उसने खुद नहीं बोला था कि चलो ये रिश्ता देख लो। तो दिमाग लगाएंगे ना, सारी चीज़ें है ना, सच्चाई सारा नज़र आ रहा है, सामने नज़र आ रहा है, बस कुछ लोग देखते हैं और कुछ लोगों को देखना ही नहीं है। और ये जो झाड़ू वाली चुड़ैल है ना, इसके साथ, इसकी बेटी के साथ बहुत अच्छा हुआ। इंशाअल्लाह एक ना एक दिन इसको ना इसकी सच्चाई और इसका पछतावा ज़रूर होगा कि मेरा बाप सही रोक रहा था मेरे को। देख लेना आप लोग। बाकी इतनी घटिया और गंदी औरत है ना ये कि इसका कंटेंट शादी वाला ख़त्म हो गया, फिर दूसरी शादी वाला लाना चाहती थी वो नहीं चला, और सारे जब कंटेंट इसने देखी कि ख़त्म हो गए तो इसने आके कि ये बात बोल दी कि मुझे अभी पता चला है, दो चार दिन पहले पहले ही पता चला है कि अब्बू इतना क्यों भड़के हुए थे, अब्बू के किसने कान भरे हैं। तो झाड़ू वाली चुड़ैल यहाँ पे आके नाम भी बता देती। हाँ, तू जो ये सारा कुछ बोल के बहाने करके उल्लू बना रही है ना ऑडियंस को, तो उल्लू बनने वाली नहीं ऑडियंस। अब तेरी सारी चालें है ना, ऑडियंस को अच्छे से पता है कि तू कितनी घटिया और गिरी हुई औरत है। अब तू कोई रिश्तेदार के ऊपर नाम डाल देंगी बिना नाम लिए, है ना, और अपनी भड़ास भी निकाल लेंगी और अपने आप को अच्छा भी साबित कर देंगी कि मेरे अब्बू के तो किसी ने कान भरे थे। अरे तेरे अब्बू के अगर कान भी भरे थे तो तू क्या अनाज छोड़ के क्या वो खा रही थी कि तू तेरे अब्बू को समझा नहीं पाई? अरे घटिया औरत, ये सब गेम खेलना ना बंद कर। और इसने अपनी घटियागिरी की हद इस तरह से पार की कि इसने ये बोली कि मेरे दिल से भी आह निकली होगी जो आज मेरे अब्बू की यह हालत हुई है। मतलब ये बता रही है कि मेरी बदुआ लगी है मेरे अब्बू को। बताओ, पहले तो ये माफ़ी मांग रही है कि हाँ मैंने गुस्से में बोल दी, मुझे ऐसा नहीं बोलना चाहिए था, लोगों ने बोले जाओ अपने बाप से माफ़ी मांगो तो मैं माफ़ी भी मांगूंगी, मैं पैर भी पकड़ूंगी, लेकिन जिस तरह से वालिदैन औलाद को बदुआ देते हैं ना, तो उसी तरह से मेरे दिल से भी आह निकली होगी जो आज मेरे अब्बू की यह हालत हुई है। अरे तुझे शर्म आ रही है बोलने के लिए कि तेरे बाप को तेरी बदुआ लगी है, ये बताना चाहती है तू? तेरा एक बेटा है ना जो आधा पागल हो गया है नशा कर कर के, उसके अंदर तू भरेंगी इंशाअल्लाह, देख लेना। जो तू तेरे बाप के लिए ये बकवास कर रही है ना, अभी भी तू ये जता रही है कि तू माफ़ी मांगना चाहती है और फिर तू ताने भी दे रही है। तुझे क्या लगता है यहाँ पे लोग बेवकूफ़ बैठे हैं, उनको समझ नहीं आ रही कि तू क्या बकवास कर रही है? तेरी औलाद तुझे ना कुत्ते की तरह मारे ना चप्पल से, और पूरे गांव देखे तो बोलना। इतनी कोई तू घटिया गिरी हुई औरत है, शर्म का डूब के मर जा मनहूस। और रही बात माफ़ी मांगने की, तो ये तो तूने पहले भी की थी ना, तूने वीडियो बनाई थी कि नहीं वो वालिदैन थे, वो बड़े थे, वो मामा मेरे अब्बू है, तो मुझे नहीं ऐसी वीडियो बनानी चाहिए थी, तो मैं बहुत शर्मिंदा हूँ, मैं बहुत रोई। सेम डायलॉग जो तूने इस वीडियो में बोली है, यही सारे डायलॉग तूने उस वीडियो में भी बोली थी। उसके बाद फिर तूने तेरे बाप के खिलाफ वीडियो बनाई थी। तो तेरी औकात है ये सब बोल के तुझे क्या लग रहा है ऑडियंस समझ जाएंगी कि हाँ तू सुधर गई, गटर की कीड़ी सही हो गई है? तो फिर दो दिन के बाद में पिटारा बोलेंगी ना कि बाप के खिलाफ वीडियो बना, तो तू फिर बना देंगी, क्योंकि अभी तेरे बाप की हालत ऐसी है तो तुम लोगों को अपने ऊपर तो लेना नहीं है इसकी मौत की जिम्मेदारी, है ना, उसका रीज़न खुद को तो बनना नहीं है। इसके लिए तू आ गई माफ़ी मांगने, बिल्लो ने जल्दी जल्दी टिकट करवा दी ताकि अगर वो मरता है तो ब्लेम हमारे पे ना आए। तो ये सारा कुछ तुम लोग ड्रामा कर रहे हो, जानबूझ के कर रहे हो। और क्या समझते हो ऑडियंस को नहीं समझ आ रही? ऑडियंस को सब समझ आ रहा है। आप लोग देखो कि ये जो इसकी आयशा की जो वीडियो है, वो वीडियो आने के पहले ही इन लोगों को पता चल चुका था ना कि बुढ़े की इस तरह की हालत है, तो इसने फटाफट आके माफ़ी वाली वीडियो बना दी। वहाँ पे फटाफट उसने दिखा दी कि बिल्लो आंटी तो जा रही है भाई, शौहर के पास जा रही है, ताकि अगर वो मर जाता है ना तो इनके ऊपर कोई उंगली ना उठाए। और मैयत में भी किस मुंह को जाएंगे ना, कौन सा मुंह लेके जाएंगे मैयत में। इसके लिए इन लोगों ने ये सारे ड्रामे किए। और इनको ना कमेंट में ना कुत्ते की तरह धोया करो जाके, और इनको है ना देखो भी मत और ना इनको व्यूज़ दो, घटिया औरतों को। बाकी घटिया औरत, आखिर में तूने अपना घटियापन वीडियो के एंड में बताई दी कि अम्मी आ रहे अब्बू आ रहे, मैं तो जाऊंगी, चाहे लोग धक्के दे मारे भगाए कुछ भी करे, मेरा तो फ़र्ज बनता है, मैं तो जाऊंगी। तो बिल्कुल तू जाएंगी, क्योंकि व्यूज़ के लिए तू कितना भी गिरना पड़े गिरेंगी। तुझे तेरी सास को कैमरे में जो लेना है तो तू कैसे नहीं जाएंगी।
तो तू तो जाएंगी ना, क्योंकि तेरी औकात इतनी ही है। व्यूज़ के लिए अगर तुझे कोई बोलेगा ना कि तू गटर का पानी पी ले तो तू पी लेंगी, इतनी तू घटिया और गिरी हुई और लालची औरत है। तो ये सिर्फ ड्रामे कर रही है ना माफ़ी वाले वीडियो के, ये सिर्फ और सिर्फ व्यूज़ के लिए। इसके अलावा तेरी नीयत ज़रा भी अच्छी नहीं है और ना ही तू कभी अच्छी हो सकती है। और इसका फ़नी डायलॉग, जितना मुझसे हो सकेगा ना उतनी खिदमत करूँगी। <laughs> बड़ी हंसी आई है मुझे इस डायलॉग के ऊपर। तो खिदमत करेंगी, तेरे नसीब में अल्लाह ने लिखा है बुजुर्गों की, माँ बाप की खिदमत। व्यूज़ खाने के लिए जाएंगी ये बोल, खिदमत करूँगी ये मत बोल, तेरी लायकी नहीं है और ना ही तो तू खिदमत के लिए जा रही है, सिर्फ और सिर्फ व्यूज़ के लिए जा रही है। ये सारे डायलॉग तूने शुरू में भी मारी थी जब ये लोग आने वाले थे, ये लोग आ गए थे, जब तलक के पेपर तेरे नाम पे नहीं हुए थे ना, और तुझे इनसे फ़ायदा हो रहा था ना, तब तलक के तूने ये सब डायलॉग मारी और तेरी औकात तूने बाद में दिखा दी। तो ये सब तो बोलना मत। अगर तू इतनी अच्छी थी कि धक्के देते मारते भगाते फिर भी मैं जाऊंगी, मेरा फ़र्ज़ है, तो शादी के टाइम पे क्यों नहीं गई मनाने अपने बाप को? जब तो तू कंप्लेंट करने चली गई वो टाइम पे जाके, भले धक्के देते मारते भगाते, पैर पकड़ के माफ़ी मांग लेती, ले जाती अब्बू को। अरे रहने दे रहने दे झाड़ू वाली चुड़ैल, तेरी औकात क्या है ना हमें अच्छे से पता है। ये बेवकूफ़ है ना, तू किसी और को बना। चले जी, इस वीडियो को मैं यहीं पे एंड करती हूँ। वीडियो कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताना। वीडियो पसंद आएंगी तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब भी कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।